Okay, welcome to the my channel warehouse study. आज जो हमारा बेस बेसिकली टॉपिक है it's on biodiversity. Biodiversity इतना ज़्यादा न्यूज़ में क्यों है? अभी two to three days before एक न्यूज़ आई थी हिंदुस्तान टाइम्स में, आप चेक कर सकते हो कि ninety percent of biodiversity area of India जो कि Hotspot है वो लॉस्ट हो गया है। तो it's a huge disaster toward India. Okay, disasters इससे क्या होगा? लॉट्स हो गया, इससे क्या होगा? climate change जो कि अभी हम फेस कर रहे हैं, climate change होगा। climate change बेसिकली क्यों होता है? इट्स जब हम नेचर को डिस्टर्ब करते हैं। Nature is a supreme, when we disturb the nature we are facing huge disaster. वैसे अभी हम देख ही रहे हैं। ओके, let's see आगे क्या क्या देखना बनता है। Okay, let's start with the topic. Basically इसमें हम बेसिकली जो आइडिया लेंगे इससे basic idea of biodiversity and its type, hotspot and where is the location of hotspot area in India, और थोड़ा हम I U C N and W W F के बारे में भी जानेंगे। Okay, let's start with the topic. Okay, तो बेसिकली biodiversity मिलकर बनी होती है आपकी plant and animal. Plant and animal when they came together and make a healthy and good environment. Healthy plus good environment ये बनाएंगे तो वो रेफर करेगा biodiversity को। एक्चुअली क्या है, एग्जिस्टेंस किसकी है? बेसिकली इन्हीं की एग्जिस्टेंस है, तभी हम लोग हैं। तो बेसिकली इनका ही हम डिस्कशन होगी, यही climate change करते हैं, यही Hotspot एरिया वगैरह इन्हीं के लिए सब कुछ बने हैं। ओके, तो ये बेसिकली हो गया। थोड़ा स्टैटिक पार्ट भी हम देख लेते हैं। इट्स कि किसने ये टर्म कॉइन की थी सबसे पहले, biodiversity. biodiversity जो टर्म है ये थे डब्ल्यू सी रोजन। ये स्टैटिक है, याद ही करना पड़ेगा, हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। And another is a hotspot term, concept of biodiversity की टर्म में Hotspot जो कॉन्सेप्ट है ये सबसे पहले किया था नॉर्मन मेयर ने। तो ये दोनों क्या है कि ये स्टैटिक है, पढ़ना पड़ेगा। It's important in case of exam और आपकी नॉलेज के लिए भी होना चाहिए। अच्छा, तो इंडिया में जो Hotspot एरिया है ये है आपके फोर फोर Hotspot एरिया हैं। अभी हम देखते हैं कहाँ कहाँ है ये Hotspot एरिया। एक्चुअली ज्योग्राफी में मैप बहुत ज़रूरी है। Geography is all about map, सबको पता होगा, geography is all about map. Okay, तो फर्स्टली ये एरिया कौन सा है हमारा? It's a Himalayan area. यहाँ हिमालयंस हैं, most of animal and species यहाँ हैं, जिनको सेव करने के लिए एरिया Hotspot डिक्लेयर किया गया। It's a first area. Second one is a north east. North east में हमको पता ही है कि कितना ज़्यादा ट्री है, कितनी ज़्यादा स्पीशीज़ हैं इधर। Another one is a western Ghat. Western Ghat भी बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है और जब हम चीज़ों को इनको डिस्टर्ब करते हैं तो हमने देखा होगा कि, कि कितनी ज़्यादा त्रासदी और कितना ज़्यादा डिज़ास्टर हमें देखने को मिला last year Kerala and western Ghat side में।
फोर्थ वन जो है हमारा, fourth one is Andaman and Nicobar. Andaman and Nicobar जो है वो हमारा यहाँ लाई करता है, आप सबको पता ही है, it's here. तो यहाँ भी सब कुछ है, तो it's a four hotspot in India. तो इसके साथ साथ हम नेक्स्ट देखेंगे कि what's the I U C N. I U C N क्या? I U C N एक ऑर्गेनाइजेशन है, I U C N एक ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, जिसकी फुल फॉर्म है International Union of Conservation of Nature. ये एक रेड डाटा बुक मेंटेन करते हैं जिसमें दिया होगा कौन सी स्पीशीज विलुप्त होने वाली है, कौन सी विलुप्त की कगार पे है, कौन सी एक्सटिंक्ट है, जो भी है आपकी वो चीज़ें, ये सब कुछ देखता है। मतलब कि it's just work as a safeguard of this thing biodiversity के रिगार्डिंग। ओके, तो जो हमारा नेक्स्ट है W W F. W W F में जब हम चीज़ें देखेंगे, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ में आपका है कि ये क्या करता है, इसका जो हेडक्वार्टर है, इसका हेडक्वार्टर बेसिकली इसका हेडक्वार्टर है स्विट्ज़रलैंड में। Among the top world's top conservation group of protect the natural environment and create peace among human beings and nature. दोनों के बीच में पीस का काम करता है एंड नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। तो हम ये देख सकते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू एफ भी कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। Okay, let's go beyond the this. And India में, okay, most important topic, India में जो आपकी national biodiversity authority in India है वो है आपकी it's in Chennai. बहुत बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, नॉलेज के लिए भी पता होना चाहिए और वैसे एग्जाम पर्पज से भी आपको स्टैटिक टर्म्स का पता होना चाहिए। तो बेसिकली हमारा आज जो टॉपिक था इसके रिगार्डिंग था, बहुत सारी चीज़ें इंटर रिलेटेड हैं, धीरे धीरे हम डिस्कस करेंगे, सब कुछ नहीं बता सकते क्योंकि climate change से related जो हमारे पेरिस एग्रीमेंट वगैरह हैं वो सब कुछ हैं, तो स्टेप बाय स्टेप हम इस सब में डिस्कस करेंगे। तो thanks to watching and share and subscribe करें अगर चैनल वीडियो पसंद आए। Okay, take care guys, bye.